दोस्तों, स्वागत है आपका Namaste India news में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात कर रहे हैं मौसम विभाग के लेटेस्ट और ताज़ा अपडेट की। दोस्तों, मौसम विभाग ने 22, 23 व 24 मई के लिए जो है अलर्ट जारी कर दिया है। इन तीन दिनों में देश के कुछ क्षेत्रों में आ सकती है भीषण आंधी, बारिश तो कहीं ओलावृष्टि और तूफान। तो ये जानते हैं लेटेस्ट एवं महत्वपूर्ण अपडेट को विस्तार से। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जिससे अपडेट रहें आप देश की सभी कैटेगरी के अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। साथ ही यदि आप अपने क्षेत्र का मौसम जानना चाहते हैं दोस्तों, तो अपने राज्य का नाम वो अपने क्षेत्र का नाम आ, कमेंट में टाइप करके हमें बता सकते हैं, परंतु पूरी वीडियो देखने के बाद। तो चलिए चलते हैं अपडेट की ओर, जान लेते हैं क्या है मौसम विभाग का ताज़ा व लेटेस्ट अपडेट। दोस्तों, रिकॉर्ड गर्मी के बाद हिमाचल में आज से तीन दिन तक आंधी, बारिश और ओलावृष्टि का अलर्ट। दोस्तों, हिमाचल में जो है येलो अलर्ट भी जारी हो चुका है और येलो अलर्ट का मतलब होता है कि सावधान रहे, मुसीबत आने वाली है। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में मंगलवार को रिकॉर्ड गर्मी पड़ने के बाद अब बुधवार से सूबे में मौसम करवट लेगा। मौसम विभाग ने आंधी और ओलावृष्टि की चेतावनी जारी कर दी है। मौसम विभाग की ओर से 22 और 23 मई के लिए प्रदेश में येलो अलर्ट जारी हो चुका है। उधर मंगलवार को गर्मी से प्रदेशवासियों को खूब पसीने छुड़ाए हैं। ऊना जिले में अधिकतम तापमान 41 डिग्री पहुंच गया। वहीं राजधानी शिमला में पारा सत्ताईस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। दोस्तों, इस सीजन में मंगलवार को शिमला में सबसे गर्म दिन रहा। मौसम विभाग के शिमला केंद्र के अनुसार सूबे के मैदानी क्षेत्रों में ऊना, बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा और मध्य पर्वतीय क्षेत्रों में शिमला, सोलन, सिरमौर, मंडी, कुल्लू और चंबा के कुछ क्षेत्रों में आंधी, ओलावृष्टि और बारिश की संभावनाएं व्यक्त की गई है। 24 मई तक मौसम खराब रहने के आसार है। वहीं 25 मई से मौसम साफ रहेगा और मौसम विज्ञान केंद्र ने सरकार को सतर्क रहने की अपील की है। दोस्तों, मंगलवार को बिलासपुर में अधिकतम तापमान अड़तीस दशमलव पाँच डिग्री, मंडी के सुंदरनगर में छत्तीस दशमलव छः डिग्री, हमीरपुर में छत्तीस दशमलव दो, कांगड़ा में पैंतीस दशमलव छः, सिरमौर के नाहन में पैंतीस दशमलव चार और कुल्लू के भुंतर में पैंतीस दशमलव जीरो डिग्री सेल्सियस व चंबा में चौंतीस दशमलव चार, सोलन में बत्तीस दशमलव दो, धर्मशाला में अट्ठाईस दशमलव आठ, कल्पा में बाईस दशमलव चार व डलहौजी में इक्कीस दशमलव दो और केलांग में सोलह दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। दोस्तों, सुबह से ही आसमान में बादल छाए हुए हैं और इस दौरान न्यूनतम तापमान छब्बीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो साल के ऐसे समय के लिए सामान्य तापमान है। दोस्तों, सफदरगंज ऑब्जर्वेटरी के मुताबिक अधिकतम तापमान उनचालीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का अनुमान है। सुबह साढ़े आठ बजे आर्द्रता का स्तर सैंतालीस फीसदी रिकॉर्ड किया गया और मौसम विभाग के अधिकारियों ने दिन में गरज और हल्की बारिश होने का अनुमान जताया है। वहीं मंगलवार को अधिकतम तापमान चालीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया था, जबकि न्यूनतम तापमान पच्चीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया।
दोस्तों, मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार बुधवार के बाद इस पूरे सप्ताह यानी गुरुवार और शुक्रवार को भी आसमान में बादल छाए रहेंगे। साथ ही 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी भी चल सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक महीने के आखिरी तक मौसम के सुहावने होने की उम्मीद है, जिससे गर्मी से राहत मिलेगी। तो दोस्तों, सावधान रहे, सतर्क रहे, खास करके इन क्षेत्रों को हिमाचल प्रदेश के, क्योंकि यहाँ जो है येलो अलर्ट जारी हो चुका है और भीषण आंधी तूफान, बारिश, ओलावृष्टि हो सकती है। तो यहाँ के लोग सावधान रहे, सतर्क रहे, विशेषतः बाईस, तेईस और चौबीस मई दो हज़ार उन्नीस तक। दोस्तों, अगला अपडेट की ओर चलते हैं, जो दिल्ली में, दिल्ली को लेकर और हिमाचल प्रदेश को लेकर ही है, जिसमें बताया गया है कि दिल्ली में हल्की बारिश का अनुमान हिमाचल के लिए जारी हुआ येलो अलर्ट। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में अगले कुछ दिनों मौसम बेहद खराब हो सकता है। दोस्तों, राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में बारिश की संभावनाएं जताई गई है। बुधवार को सुबह से ही आसमान में बादल छाए हुए हैं। इस दौरान न्यूनतम तापमान छब्बीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो साल के ऐसे समय के लिए सामान्य तापमान है। और सफदरजंग ऑब्जर्वेटरी के मुताबिक अधिकतम तापमान उनचालीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का अनुमान है। दोस्तों, सुबह आठ बजे आर्द्रता का स्तर सैंतालीस फीसदी रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग के अधिकारियों ने दिन में गरज व हल्की बारिश की संभावना इन क्षेत्रों में जताई है। वहीं मौसम विभाग के पूर्वानुमान की यदि हम बात करें तो पूरे सप्ताह यानी गुरुवार शुक्रवार को भी आसमान बादल छाए रहेंगे और साथ ही तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे के बीच हवाएं चलने के आसार हैं। दोस्तों, भीषण हवा इधर क्षेत्रों में चल सकती है, दिल्ली एनसीआर क्षेत्रों में भी और हिमाचल प्रदेश के क्षेत्रों में भी। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक महीने के आखिर तक जो है मौसम फिर से अपनी पूर्व स्थिति में आ सकता है, यह कहना है मौसम विभाग का। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में मौसम विभाग ने 22 और 23 मई को तेज हवा चलने के कारण गरज के साथ बारिश होने की आशंका के मद्देनजर ताज़ा येलो अलर्ट जारी कर दिया है। येलो मौसम चेतावनी का मतलब होता है कि अगले कुछ दिनों में मौसम बेहद खराब हो सकता है और शिमला मौसम विज्ञान केंद्र ने राज्य के मैदानी तथा निचले तथा मध्य पहाड़ी इलाकों में बुधवार और गुरुवार को तेज हवाएं चलने, आंधी और आने के साथ गरज के साथ बौछारें पड़ने की संभावना को तहत यह अलर्ट जारी किया है। दोस्तों, बता दें कि मौसम विभाग जान माल का नुकसान पहुंचाने की आशंका वाले गंभीर या हानिकारक मौसम के मद्देनजर जनता को सतर्क करने के लिए अलग अलग रंग वाली चेतावनी जारी करता है। इस बीच राज्य में पिछले 24 घंटों के दौरान कुछ स्थानों पर बारिश हुई और राज्य में सबसे कम पाँच दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस तापमान लाहौल स्पीति में प्रशासनिक केंद्र केलांग में दर्ज किया गया। दोस्तों, अगला अपडेट है पूर्वी और पश्चिमी राजस्थान में आंधी बारिश की चेतावनी। राजस्थान के लिए भी अलर्ट जारी हुआ है दोस्तों, तो वह भी जान लेते हैं क्या है राजस्थान के मौसम का हाल। दोस्तों, पूर्वी राजस्थान के 12 और पश्चिमी राजस्थान के 10 शहरों में आंधी बारिश की चेतावनी जारी हो चुकी है। दोस्तों, दो दिन जारी रहेगा मौसम का यह मिजाज। दोस्तों, राजस्थान में जारी आंधी बारिश के दौर से तापमान में आई कमी से लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत मिली है। मौसम में उतार चढ़ाव के बीच बुधवार को पश्चिमी राजस्थान में आंधी बारिश की चेतावनी जारी कर दी गई है। मौसम विभाग के अनुसार बाड़मेर, बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़, जैसलमेर, जालोर, जोधपुर, नागौर, पाली और श्रीगंगानगर में आंधी बारिश और बादल गरजने के साथ चेतावनी जारी हुई है आंधी की। यहाँ 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल सकती है। तो दोस्तों, राजस्थान के लोग भी सावधान रहे, यहाँ भयंकर व भीषण आंधी की चेतावनी जारी हो चुकी है। वहीं पूर्वी राजस्थान के अजमेर, अलवर, भरतपुर, भीलवाड़ा, दौसा, धौलपुर, जयपुर, झुंझुनू, करौली, सवाई माधोपुर, सीकर व टोंक में आंधी बारिश और बादल गरजने की चेतावनी जारी हो गई है। दोनों ही इलाकों में मौसम का यह दौर बुधवार और गुरुवार को जारी रहेगा, यानी कि आज और कल के लिए जारी हुआ अलर्ट 22 और 23 मई 2019 के लिए राजस्थानी क्षेत्रों में। न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी जारी। दोस्तों, रात के तापमान में बढ़ोतरी जारी है। प्रदेश में बीती रात अधिकांश स्थानों पर रात के तापमान में छह डिग्री तक की बढ़ोतरी हुई है। बीती रात सबसे कम तापमान राज्य के एकमात्र पर्वतीय स्थल माउंट आबू में इक्कीस दशमलव जीरो डिग्री रहा, जबकि सबसे अधिक तापमान बाड़मेर में उनतीस दशमलव सात डिग्री रहा। तो रात पहले फौलादी में तापमान इकतीस दशमलव जीरो डिग्री सेल्सियस था। अगला अपडेट है दोस्तों बिहार के लिए। बिहार में गर्मी लू का कहर जारी। दोस्तों, पटना 22 मई से खबर निकल कर आ रही है। बिहार की राजधानी पटना तथा इसके आसपास के क्षेत्रों में बुधवार को सुबह से ही तेज धूप निकली है, जिससे गर्मी और लू का कहर जारी है। मौसम विभाग ने गुरुवार को अधिकतम तापमान में गिरावट के आसार जताए हैं। बिहार की राजधानी पटना का बुधवार को न्यूनतम तापमान सत्ताईस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। पटना मौसम विज्ञान केंद्र ने अपने पूर्वानुमान में कहा है कि अगले चौबीस घंटों के दौरान मौसम में बदलाव के आसार हैं। गुरुवार को राज्य के कुछ क्षेत्रों में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं, जिससे अधिकतम तापमान में थोड़ी गिरावट आने की संभावनाएं हैं। हालांकि इन क्षेत्रों में बारिश की उम्मीदें नहीं हैं। इस दौरान लोगों को गर्मी से राहत मिलने के आसार कम ही दिख रहे हैं। बुधवार को राज्य के अन्य शहरों गया का न्यूनतम तापमान पच्चीस दशमलव आठ डिग्री, भागलपुर का सत्ताईस दशमलव एक डिग्री तथा पूर्णिया का छब्बीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। राजधानी पटना का बुधवार को अधिकतम तापमान बयालीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने के आसार है। मंगलवार को पटना का अधिकतम तापमान तिरतालीस डिग्री सेल्सियस तथा न्यूनतम तापमान अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। वहीं अगला अपडेट है दोस्तों मध्य प्रदेश वासियों के लिए। मध्य प्रदेश में भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर में हवाओं में नमी कम होने से गर्मी बढ़ी, मौसम विभाग की जानकारी। दोस्तों, अभी मध्य प्रदेश में दो तीन दिनों से गर्मी अपनी चरम अवस्था पर है और भीषण गर्मी पड़ रही है, यानी कि आसमान से जो है आग बरस रही है। तो ऐसा क्यों हुआ, इसका कारण मौसम विभाग ने बता दिया है। दोस्तों, 22 मई से मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल सहित राज्य के अन्य हिस्सों में नमी वाली हवाओं के आने का दौर थमने से एक बार फिर गर्मी का असर बढ़ गया है। राज्य में बुधवार को तेज धूप निकली है, जो चुभन पैदा कर रही है।
तापमान में भी वृद्धि दर्ज की गई। वहीं मौसम विभाग के अनुसार अरब सागर और राजस्थान की ओर से आने वाली नमी हवाओं का असर खत्म होने के कारण यह गर्मी और लू का असर बढ़ गया है। तापमान में भी उछाल आया है और बीते 24 घंटों में खरगोन में सबसे गर्म रहा, जहां अधिकतम तापमान छियालीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। लेकिन दोस्तों, यदि एक दो दिनों में जिस प्रकार अलर्ट जारी किया है मौसम विभाग ने राजस्थान और उत्तर प्रदेश में और हिमाचल प्रदेश में, यदि यहाँ बारिश होती है, खास करके उत्तर प्रदेश में और राजस्थान में, तो मध्य प्रदेश का तापमान जो है कम होगा, क्योंकि वहाँ से जो ठंडी हवाएँ आती है उसके कारण मध्य प्रदेश का तापमान मेंटेन रहता है और इस कारण यहाँ पर गर्मी कम पड़ती है। परंतु अभी आसपास कहीं भी क्षेत्रों में बारिश नहीं हो रही है, इस कारण से मध्य प्रदेश जो है तप रहा है और अब आसमान से बरस रही है आग। दोस्तों, राज्य के मौसम में बदलाव का दौर जारी है और बुधवार को भोपाल का न्यूनतम तापमान अट्ठाईस दशमलव छः डिग्री व इंदौर का छब्बीस डिग्री, ग्वालियर का पच्चीस दशमलव पाँच डिग्री और जबलपुर का अट्ठाईस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं मंगलवार को भोपाल का अधिकतम तापमान चौवालीस डिग्री, इंदौर का बयालीस डिग्री व ग्वालियर का चार तिरतालीस दशमलव एक डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं जबलपुर का तिरतालीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। तो दोस्तों, यह हाल है मध्य प्रदेश के। चलते हैं अगले अपडेट की ओर, जो कि झारखंड के लिए हुआ है। दोस्तों, झारखंड में लू लगने से चार की मौत, आज से मिल सकती है गर्मी से राहत। तो अच्छी खबर है इन लोगों के लिए कि यहाँ कुछ मौसम में परिवर्तन होने वाला है। क्या परिवर्तन है और क्या अपडेट है, आइए जान लेते हैं झारखंड वासियों के लिए। दोस्तों, झारखंड में लू लगने से चार लोगों की मौत हो चुकी है। पश्चिमी सिंहभूमि के मनोहरपुर अनूप मंडल में लू लगने से दो तीन दिन में बच्चों की मौत हो गई है। वहीं रांची के सिकंदरी में भी एक महिला की मौत हो गई। टाटा स्टील कॉन्क प्लांट के चौपन वर्षीय मैकेनिकल फोरमैन वीरेंद्र प्रताप सिंह की भी लू से मौत हो गई है। वहीं मनोहरपुर के आनंदपुर प्रखंड में हंसाबेड़ में तीन वर्षीय बालक छोटू की भी मृत्यु हो गई है। अब अगला अपडेट है दोस्तों झारखंड के लिए, गरज के साथ बारिश की संभावनाएं। मौसम विभाग ने बुधवार को मौसम में बदलाव के संकेत दिए हैं। विभाग की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार राज्य के दक्षिणी जिले यानी पूर्वी सिंहभूमि, पश्चिमी सिंहभूमि, राउरकेला, खरसावां और सिमडेगा के साथ साथ मध्य व उत्तर पूर्वी जिलों के विभिन्न स्थानों पर गरज के साथ बारिश होने की संभावना है। बारिश के बाद चिलचिलाती गर्मी से परेशान लोगों को राहत मिल सकती है। मंगलवार को शहर का अधिकतम तापमान औसत से एक दशमलव जीरो डिग्री सेल्सियस अधिक रहा। वहीं तापमान बढ़ने के कारण गर्मी से लोग परेशान रहे। दोपहर के वक्त बाजार और सड़कों पर सन्नाटा पसरा रहा। लोग अपने घरों से ही बाहर नहीं निकले। आवश्यक कार्यों के लिए ही लोग घर से बाहर निकले और शरीर को ढक कर ही निकले। वहीं बुधवार को मौसम का मिजाज बदलने के बाद अधिकतम तापमान में गिरावट आ सकती है। दोस्तों, बुधवार को अधिकतम तापमान बयालीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है, जिसके बाद तापमान गिरने लगेगा। वहीं बारिश के दौरान आने वाले चार दिनों में शहर का तापमान अड़तीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है।
आसमान साफ होने के बाद तापमान एक बार फिर से बढ़ने की उम्मीद है और मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार शहर में 22, 23 और 26, 27 मई को बारिश की संभावनाएं हैं, जबकि 24, 25 को आसमान में बादल छाए रहेंगे और बारिश की संभावनाएं कम हैं। तो दोस्तों लेटेस्ट अपडेट मौसम विभाग का, जिसमें हमने जाना संपूर्ण देश के मौसमी अपडेट को और कहाँ होगी बारिश, कहाँ हुआ है येलो अलर्ट जारी और कहाँ है भीषण आंधी और बारिश की चेतावनी। तो इस वीडियो को आप अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सब लोग जान सके मौसम विभाग के लेटेस्ट अपडेट को और सावधान सतर्क रह सके। इस वीडियो में इतना ही, फिर आपके लिए उपस्थित होंगे नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Namaste india.